आपका गौर्णमेंट जॉब्स चैनल में स्वागत है जॉब्स एड्मिर्कार रिजर्ट एक्जेक्टर इंफॉर्मेशन जानने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें आपको उत्राखन प्राइमेरी स्कूल टीचर रिजर्ट एंड कांसलिंग के बारे में इंफॉर्मेशन दूँगी तो आप जानकारी के लिए वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहे हैं जानकारी के लिए मैं आपको वैबसाइट पर लेके चलती हूँ वायत्री जॉप्स.com पर स्टूरेंट्स उत्राखन प्राइमेरी स्कूल टीचर का जो रिजर्ट है जल्द अपनी ऑफिचल वैबसाइट पर ऑनलाइन ऑथराइज वैबसाइट पर आपका रिजर्ट जारी करेगी सबी कानिडेट्स अपने नंबर रोल नंबर वाइज अपने रिजर्ट को चेक करेंगे और मैं आपको बता दूं सारी कंप्लीट इंफॉर्मेशन जो भी कांसलिंग से जुड़ी है वो वैबसाइट पर अपलब्ध है आप देखिए शिक्षिक भरती कांसलिंग जो करिया का टाइम टेबल क्यार कर लिया है वर्तमान में लंबे समय से खाली बैकलॉग में 550 से अधिक पदों पर भरती की जा रही है नहीं भरती में 2600 शिक्षकों के न्युक्ति होनी है अपने देशक बेसिक शिक्षा व्यस रावत ने यह टाइम यह टाइम टेबल सभी जी करते हुए 25-28 परवरी के बीश न्युक्ति पत्र जारी किये जाएंगे नहीं भरती में 21 महीं से 5 जून तक कट आफ के साथ मैरिट सूची वैबसाइट पर अप्लोड की जाएगी काउंसलिंग 18 जून को होगी फिर 20-30 जून के बीश न्युक्ति पत्र जारी किये जाएंगे शिक्षा विभाग की समिक्षा 18 को होगी शिक्षा मंत्री अर्विंद पांडे 18 जन्वरी को शिक्षा विभाग की समिक्षा करेंगे जो कि कर चुके हैं इस तरह से 26 बिंदों पर चर्चा की जाएगी इस दिन मंद्री 25 अगस्त की चर्चित बैठक के फैसलों के कारवाई की समिक्षा भी करेंगे जिसका अब तक जारी नहीं हुआ है ठारा जन्वरी की बैठक में खाली पदों पर भरती शिक्षा मित्रों को पका करने का मसला अधिती शिक्षिकों के मांदे में विर्दी अटल उतका स्कूलों की सीबेसी स्वधा प्रमोशन और न्यूक्ती कलेंडर पकी पर भी चर्चा की गई है तो 2600 पदों पर चल रही है नहीं भरती पर करिया शिक्षा विभाग इस तरीके से बैकलोग पदों पर ठारा फरवरी को कांसलिंगी पर करिया होगी रिजर्ट आप वैब साइट के मादे हम से चेक करेंगे जो कि 270 पोस्ट वेकेंसिस नंबर है न्यू तेरी डिस स्टिक बताई गई है टोटल पोस्ट की एंड रिजल्ट रिलीज होने वाला है कांसलिंग डेट अठारा जून की है और 21 मई से पांच जून तर रिलीजिंग डेट और मैरे लिट्स कट आफ जारी होगी जो मैंने डेट आपको विद्यूस पेपर में बता दी है 20-30 जून म सब्सक्राइब कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद